वेलकम टू एक्टसांबी बेचना तो दोस्तों सबसे पहले आपको बीजे दश्मी की हार्दिक्चुकाम ना आए जैसा कि आपको पता है आज भगवान राम ने लंका पर बीजे पाई थी इसी का जो प्रतिक है वो है कभी भी वो राई की जीत नहीं हो सकती कि देर सवेर सच्चाई की जीत होती है इसलिए आप हमेशा सच्चाई का साथ दें तो दोस्तों आज की जो वीडियो है यहाँ पर हम डिसकस करेंगे रामकाब्य परमपरा के प्रमकवियों के बारे में जैसा कि आज पता है आपको दशेरा है इसी के उपलेक्ष पर आपके समक्ष एक वीडियो लाई गई है जो है रामकाब्य धारा के अंतरगत इसमें हम आपको बताएंगे कि रामकाब्य धारा के अंतरगत कौन-कौन से प्रमक कभी आते ही अगर कभी भी आपने हिंदी साहिति के कोई भी प्रिक्षा दिये होगी तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि अवश्य रामकाब्य धारा या क्रिशनकाब्य धारा इससे स्वंधित एक प्रशन बनता है इसी को मद्य नजर रखते हुए आपके स्मक्षम ये सीरिज को स्टार्ट कर रहे हैं जल्द हम आपके स्मक्षम बाकी सीरिज को भी लेकर आएंगे जिसके अंतरगत होगे सुफिकाब्य धारा, कृशनकाब्य धारा इसके बारे में भी आपके साथ हम डिस्कस करेंगे तो चलिए जो आज की वीडियो है इसे शुरू करते हैं तो जो रामकाब्य प्रमप्रा के अंतरगत प्रमुक कभी आते हैं सबसे पहले उनमें नाम आता है तुलसी दास जी का इसके पश्चात होंगे रामानंद, इसके पश्चात होंगे विश्नु दास, आगी है अगर दास, ईश्वर दास, मुनी लाबन्य, ब्रम जिन दास, ब्रम नारायन मल, रामचरन दास, प्रांचन चोहान, मादू दास चारन, हरिदे राम, लाल दास, नरहरी बापट, नाव इनका अन्य नाम है नारायन दास प्रिया दास बेनी माधव दास माधव दास जगनाथी परशू राम देब चंदरी का परसाद दिख्षित बल दास बाल भक्ती ये जो बल दास और बाल भक्ती है ये भी रामकापय धरा के प्रमुक कभियों में से एक गिने जाते हैं आगे है निवास मधु सूदन जानकी शरन बाल अलीजू गौकुलनाथ मनियारसि हैं गनेश कभी केशव दास हरीदे राम सेनापती और कपूरचंद तरीखा तो ये कुछ कभी थे जो रामभक्ती का बेधरा के अंतर गताते हैं यहाँ पर मैं वीडियो को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ जिससे आप इसका स्क्रीन शॉट लेकर इसे कहीं पर नोड भी कर सकते हो या स्क्रीन शॉट लेकर उसे कंटिनिव रिवाइज करते रह सकते हो तो ठीक है दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से अवश्य लाव हुआ होगा तो ठीक है यहाँ पर अपने वीडियो का स्मापन कर लेते हैं आप लोग वीडियो के अंतर बने रहे इसका बहुत धनियाबाद तो गाइज यहाँ पर आप हमारी टीम द्वारा लॉंच कीगी पीडियाफ को भी ले सकते हो यह जितनी भी पीडियाफ हैं यह सभी उतकृष्ट श्रेनी की है इनमें सिर्फ उनी प्रशनों को शामिल किया गया है जो पिछली प्रिक्षाओं में पूछे गये हैं इस नजरेये से यह आपकी आगामि प्रिक्षा के लिए बहुत ही लाबदाइक होने वाली हैं यहाँ पर आपको दो पीडियाफ दी जाएंगी इनमें जो पहली होगी उसमें आपको दस मौक टेस्ट दे जाएंगे यह सभी बहुत ही अच्छे होंगे और जो दूसरी होगी इसमें आपको 1000 प्लस बन लाइनर प्रिशन मिलेंगे